तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज हम बात करने वाले हैं bihar daroga के लिए बेस्ट बुक के बारे में। जैसे कि आप जानते हैं कि bihar daroga में लगभग लगभग पाँच से सात सब्जेक्ट जो होते हैं, जिसमें से आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में बताते हैं, जैसे जिसका वेटेज सबसे ज़्यादा है वो है करंट अफेयर, उस, उसके बाद जो है आपका हिस्ट्री, हिस्ट्री में भी मॉडर्न हिस्ट्री, उसके बाद जो है आपका ज्योग्राफी, फिर जो है आपका पॉलिटी, फिर जो है आपका बायो, फिर जो आपका आ, क्या बोलते हैं विविध हो जाएगा, फिर उसके बाद जो है आपका फिजिक्स हो जाएगा। उसमें जो है ये सब सब्जेक्ट जो है कैसे पढ़ें, किस बुक से पढ़ें, ठीक है, कैसे पढ़ें ये तो अलग टॉपिक है, इसके ऊपर जो है हम लोग दूसरा जो है वीडियो बनाएंगे, लेकिन किस सब्जेक्ट किस बुक से पढ़ें उसके बारे में हम आज बात करने वाले हैं। जैसे कि अगर आप कहीं भी कोचिंग पहले से पढ़े हैं, ठीक है, उसके लिए जो है आपके लिए तो बेस्ट बुक होगा ल्यूसेंट, ठीक है। अगर आप कहीं कोचिंग कहीं पढ़े हैं, पूरा आपका सिलेबस जो है लगभग लगभग थोड़ा बहुत एक बार आप कहीं से पढ़े हैं तो, लेकिन अगर आप आज ही जो है, जैसे कि आप जानते हैं आयोग जो है शुरुआत कर चुका है प्रक्रिया जो है चयन का, तो उसके हिसाब से अगर आज आप स्टार्ट कर रहे हैं अपने bihar daroga के प्रिपरेशन, तो उसके लिए आप शुरुआत में कौन सी बुक पढ़ें। तो सबसे पहले आपको जो है हम बता दें कि क्राउन पब्लिकेशन का आपको बुक पढ़ना चाहिए, कि जिसमें जो है आप मतलब कोई टीचर पढ़ा रहा होगा वैसी वैसी बातें उसमें लिखी रहती है मेरे ख्याल से, ठीक है। अगर आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा जो मैं बोल रहा हूँ सच है या झूठ है, ठीक है। तो क्या कर सकते हैं आप, क्राउन पब्लिकेशन में उठाइए, उसमें से जो, जो भी मैंने सब्जेक्ट बताए उन सबको जो है सबसे क्रम वाइज सबसे पहले जो है आ, मतलब आप क्या बोलते हैं स्पीडी का जो है करंट अफेयर के बुक खरीद सकते हैं। उसके बाद जो है हिस्ट्री, हिस्ट्री के बाद क्या है तो क्राउन पब्लिकेशन की आप पढ़ सकते हैं क्राउन पब्लिकेशन में से, ठीक है। फिर जो है ज्योग्राफी, ज्योग्राफी में भी आपको इंडियन ज्योग्राफी जो है आपको पढ़ना है शुरुआत में, फिर जो है पॉलिटी, इन सभी तीन सब्जेक्ट को जो है आप बहुत ही अच्छे से जो है अपने क्राउन पब्लिकेशन के बुक से उठा लीजिए। और सेकंड जो है चौथा बच्चा जो आपका बायो, बायो जो है आप जो है घटना चक्र के बुक से, जो पूर्वावलोकन वाला घटना चक्र का बुक होता है उसमें से आप पढ़ सकते हैं। अगर आप ल्यूसेंट की बुक की बात करें तो ल्यूसेंट का बुक जो है ये है, ठीक है, आप देखते देखते पहचान सकते हैं, अगर पहले आप देखे होंगे तो देखते पहचान लेंगे। फिर जो है आपका ये क्राउन पब्लिकेशन, क्राउन पब्लिकेशन से आपको पढ़ना है और उसके बाद जो है पढ़ना कैसे है इसका बोल तो रहे हैं, बाद में वीडियो बनाएंगे, ठीक है। फिर जो है आपका वस्तुनिष्ठ मतलब ऑब्जेक्टिव, जो मान लीजिए जैसे आज मौर्य साम्राज्य पढ़ रहे हैं, मौर्य साम्राज्य पढ़ने के बाद आपको इस बुक से जो है उसके वो ऑब्जेक्टिव के रूप में क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। अगर आप आज पढ़ें और ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर दिए तो आपको पूर्णतः याद हो जाएगा। और इसके साथ अगर आप बहुत ही अच्छा कर सकते हैं कि आप ये जो है महेश वर्णवाल जी का जो है एक बुक है जो है आ, क्या बोलते हैं एनसीईआरटी सार संग्रह, ठीक है, इससे भी आप पढ़कर जो है मतलब बहुत ही अच्छा नंबर ला सकते हैं तीनों मतलब बुक को पढ़ कर कर। जैसे कि आप अगर ल्यूसेंट पढ़ रहे हैं तो ल्यूसेंट और ल्यूसेंट का ऑब्जेक्टिव और थर्ड ये सार संग्रह, ठीक है, इन सबको पढ़ सकते हैं। नहीं तो जो है आपका क्राउन पब्लिकेशन, फिर जो है ल्यूसेंट का ऑब्जेक्टिव, या फिर क्राउन पब्लिकेशन का भी ऑब्जेक्टिव आता है, ठीक है, वो वो ऑब्जेक्टिव और ये सार संग्रह, तीन बुक के बुक से आप जो है मस्त तरीके से जो है आराम से जो है bihar daroga को जो है एक सीट अपना कंफर्म कर सकते हैं। तो ये रही आज के हमारे बुक के बारे में। आप ठीक है, आप जो हम बता रहे हैं आप सेम टू सेम वैसा कीजिए, तीन बुकों को फॉलो कीजिए। हम इन्हीं इन्हीं बुक से पढ़ते हैं और जो है टॉपर्स भी होते हैं इन्हीं बुक का सजेस्ट करते हैं, इन्हीं बुक से पढ़ते हैं। तो आप मस्त तरीके से पढ़िए, जो है जी तोड़ जान लगाकर जो है रातों को नींद जब तक मतलब मतलब क्या बताएं भाई साहब, जो है हम लोग किस जगह से अथी करते हैं, दशरथ मांझी का जगह मतलब बिहार है ये, ठीक है। और जो है तैयारी कीजिए मस्त तरीके से और अपने एक bihar daroga का सीट कंफर्म कीजिए। तो भाई ये जो वीडियो है हम इतना मेहनत कर रहे हैं, इतना साल से जो है अपने प्रिपरेशन के द्वारा जो है ये सब निचोड़ लाए हैं। तो आप जो है एक लाइक कर दीजिएगा और comment कर दीजिएगा भाई कि ये जो है आपको इसके रिलेटेड वीडियो चाहिए कि नहीं, कि आपको याद कैसे करना है। तो धन्यवाद, आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।